नमस्कार आप सब का स्वागत हैं बिग बॉस के घर में मौजूद अरशी खान कभी शिल्पा शिंदे को अपनी खास दोस्त मानती थी लेकिन अब हाल यह है कि वे उनकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती हाल ही में जब कैप्टेन सी टास के लिए जब दो उमीदवारों के नाम चुनने का मौका आया तो अरशी शिल्पा को कहते सुनी गी कि उन्हें उनकी शक्ल ही नहीं देखनी अरशी के विवहार के बाद शिल्पा को रोते हुए भी देखा गया दरसल अरशी खान बिग बॉस के घर की कप्तान थी और जब नए कैप्टेन के चुना की बात आए तो बिग बॉस ने उनसे अपनी टीम में से दो लोगों के नाम मांगे अरशी के टीम में विकास गुपता, लवत्यागी और शिल्पा शिन्दे थे अरशी चाहती थी कि एक नाम वे खुद का दे और दूसरा नाम विकास या लव में से किसी एक का हो वे शिल्पा को कैप्टेन सी की रेस में शामिल नहीं करना चाहती थी लेकिन शिल्पा ने इसे लेकर आपती डाहिर की उन्होंने कहा कि वे इस सप्ता कैप्टेन बनना है हाला कि अर्शी ने यह कहकर उनका विरोड किया की टास्क लग्जुरी बजट में सबसे कमजोर परफॉरमेंस उनहीं का था इसलिए वे इस रेस में शामिल नहीं हो सकती अर्शी ने शिल्पा को लेकर कहा कि 11 सप्ता में जब उन्हें कप्तानी की जरूरत नहीं थी तो बाराहवे में क्यों पढ़ रही है इतना ही नहीं अर्शी ने यह भी कहा कि 11 सप्ता में कई बार मका मिला लेकिन शिल्पा ने मेहनत नहीं की अरशीक का कहना था कि बीते सब ताँ उन्हें CaptainC कह राद में मिली थी, इसलिए वे अपने बल्बूते पर Captain बनना चाहती हैं, उन्होंने कहा कि उन्हें CaptainC की जरूरत है, इस पर शिल्पा ने पलट वार करते हुए कहा कि CaptainC का हबख होता है, जरूरत नहीं, बतादे की अर्शी खान की टीम बीते सप्ता हुए लगज़ी बज़ट टास्क की विजेता बनी थी और दूसरी टीम के मेंबर्स आकाश ददलानी, हितेन तेजवानी और प्रियंग शर्मा को खराब परफार्मेंस के लिए कालकोटरी में डाल दिया गया था